HELLO FRIENDS, WELCOME TO OUR YouTube CHANNEL TAIYARIEXAMKI। आज की इस वीडियो में हम लोग Class10th Geography इकाई चार है यहाँ पे परिवहन संचार एवं व्यापार का परीक्षा उपयोगी महत्वपूर्ण प्रश्नोत्तर है। NCERT book से और NCERT book से ही एग्जाम में ज़्यादातर क्वेश्चन आते हैं, तो वीडियो को एंड तक देखिएगा। आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा। आप लोग देख सकते हैं हम लोग क्वेश्चन नंबर वन पे आ चुके हैं। परिवहन मुख्य रूप से कितने प्रकार के होते हैं तथा कौन-कौन से होते हैं, नाम लिखें। उत्तर हो जाएगा परिवहन पांच प्रकार के होते हैं, जिनमें क्रमशः पहला है यहाँ पे सड़क मार्ग, दूसरा है रेल मार्ग, तीसरा है जल मार्ग, फोर है यहाँ पे वायु मार्ग तथा फाइव है पाइपलाइन मार्ग। ओके, अब आइए हम लोग चलते हैं क्वेश्चन नंबर टू पे। लगभग तैंतीस लाख किलोमीटर लंबी सड़कों के साथ भारत विश्व में सर्वाधिक जाल वाले देशों में स्थान रखता है। क्वेश्चन नंबर थ्री आता है, भारत में सबसे पुरानी सड़क का क्या नाम है? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे ग्रैंड ट्रंक रोड। सड़क, सड़क का कोलकाता से अमृतसर तक का भाग भारत में पड़ता है, ग्रैंड ट्रंक रोड का। अब देखिए यहाँ पे क्वेश्चन नंबर फोर है, ग्रैंड ट्रंक रोड किस शासक के द्वारा निर्मित किया गया था? बहुत ही महत्वपूर्ण है, तो उत्तर हो जाएगा शेर शाह सूरी द्वारा। क्वेश्चन नंबर फाइव आता है यहाँ पे, भारत में सड़कों के विकास का आरंभिक प्रमाण किस सभ्यता में मिलते हैं? तो उत्तर हो जाएगा मोहनजोदड़ो एवं हड़प्पा। क्वेश्चन नंबर सिक्स है हमारा, स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देश में लगभग दो दशमलव चार दो लाख हेक्टेयर सॉरी दो दशमलव चार दो लाख किलोमीटर कच्ची एवं एक दशमलव चार छः लाख किलोमीटर लंबी पक्की सड़कें थी। क्वेश्चन नंबर सेवन आता है, पक्की सड़कों की लंबाई की दृष्टि से देश में महाराष्ट्र को पहला स्थान प्राप्त है। यहाँ दो दशमलव सात जीरो लाख किलोमीटर लंबी पक्की सड़कें हैं। क्वेश्चन नंबर एट आता है अब यहाँ पे, पक्की सड़कों की सबसे कम लंबाई वाला राज्य कौन सा है? तो उत्तर हो जाएगा लक्षद्वीप। मात्र एक किलोमीटर लंबी पक्की सड़क है बस। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर नाइन क्या है। सड़कों के घनत्व की दृष्टि से भारत के किस राज्य का प्रथम स्थान है? तो उत्तर हो जाएगा यहाँ पे केरल। क्वेश्चन नंबर टेन आता है, केंद्र शासित प्रदेशों में सर्वाधिक घनत्व चंडीगढ़ में एक हज़ार एक सौ छिहत्तर किलोमीटर प्रति सौ वर्ग किलोमीटर है। अब देखते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन आता है, पूरे देश में सड़कों का सर्वाधिक घनत्व दिल्ली में सत्रह हज़ार तीन सौ इक्यासी किलोमीटर प्रति सौ वर्ग किलोमीटर है। अगला हमारा क्वेश्चन है ट्वेल्व, भारत देश का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग का नाम क्या है? भारत देश का सबसे लंबा राष्ट्रीय राजमार्ग का नाम क्या है? तो उत्तर हो जाएगा राष्ट्रीय राजमार्ग संख्या सेवन। थर्टीन है यहाँ पे, सीमा सड़क संगठन का गठन कब किया गया था? तो उत्तर हो जाएगा 1960 ईस्वी में। आप लोग को याद रखना है, सीमा सड़क संगठन का गठन कब किया गया था? तो उत्तर हो जाएगा 1960 ईस्वी में। फोर्टीन है यहाँ पे, भारत में रेल परिवहन का विकास 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन ईस्वी से माना जाता है। ये भी वी आई क्वेश्चन है, आप लोग इसे ध्यान में रखेंगे। मुंबई से थाने के बीच चौंतीस किलोमीटर की लंबाई में रेलगाड़ी चली थी। क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन आता है, प्रशासनिक सुविधा के लिए भारतीय रेलवे को कितने क्षेत्रों यानी कि जोन्स में बांटा गया है? तो उत्तर हो जाएगा सोलह क्षेत्रों में। सिक्सटीन है यहाँ पे, देश में सबसे बड़ा रेल क्षेत्र उत्तर रेलवे तथा सबसे छोटा उत्तर पूर्वी, यहाँ पे देखिए, तथा सबसे छोटा हो जाएगा उत्तर पूर्वी सीमांत रेलवे है। अगला हमारा है क्वेश्चन नंबर सेवेंटीन, जो कि बहुत ही महत्वपूर्ण है, विभिन्न भाग के रेलवे क्षेत्र तथा उनके मुख्यालय। ये आपके NCERT BOOK में भी मिल जाएगा, लेकिन हम यहाँ पे स्पेशली आप लोगों के लिए यहाँ पे दिए हैं। रेलवे क्षेत्र इधर है और मुख्यालय इधर है। तो आइए हम लोग बारी बारी से देखते हैं। पहला है हमारा उत्तर रेलवे, जिसका मुख्यालय है नई दिल्ली। दूसरा है पूर्व रेलवे, जिसका मुख्यालय है कोलकाता।
पश्चिम रेलवे, जिसका मुख्यालय है चर्च गेट मुंबई। दक्षिण रेलवे, जिसका मुख्यालय चेन्नई है। मध्य रेलवे का मुख्यालय मुंबई सेंट्रल है। पूर्वोत्तर रेलवे का मुख्यालय गोरखपुर है। अगला है हमारा पूर्व मध्य रेलवे, जिसका मुख्यालय हाजीपुर है। उत्तर पूर्वी सीमांत रेलवे, जिसका मुख्यालय मालीगांव यानी कि गुवाहाटी है। दक्षिण मध्य रेलवे, जिसका मुख्यालय सिकंदराबाद है। दक्षिण पूर्व रेलवे, जिसका मुख्यालय कोलकाता है। पूर्वी तटवर्ती रेलवे, जिसका मुख्यालय भुवनेश्वर है। उत्तर मध्य रेलवे, इसका मुख्यालय इलाहाबाद है। उत्तर पश्चिम रेलवे, इसका मुख्यालय जयपुर है। अगला है हमारा दक्षिण पूर्व मध्य रेलवे, इसका मुख्यालय बिलासपुर है। दक्षिण पश्चिम रेलवे, इसका मुख्यालय हुबली है। और पश्चिम मध्य रेलवे, इसका मुख्यालय जबलपुर है। अब आइए हम लोग क्वेश्चन नंबर एटीन पे चलते हैं। बड़े शहरों में दैनिक यात्रियों के आवागमन के लिए D M U, E M U एवं एम यू एवं M E M U rail सेवाएं उपलब्ध है। क्वेश्चन नंबर नाइनटीन आता है यहाँ पे, एक अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस से रेल मंत्रालय ने रेल यात्री बीमा योजना शुरू की है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी है, पूर्वोत्तर राज्यों में मेघालय एकमात्र ऐसा राज्य है जहां रेल मार्ग नहीं है। यहाँ पे मेघालय लिखा हुआ है, ओके, आप लोग ध्यान देंगे। अब आइए क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन है, भारतीय रेल प्रणाली एशिया में सबसे बड़ी तथा विश्व की तीसरी बड़ी रेल प्रणाली है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू पे चलते हैं। विश्व की सबसे अधिक विद्युतीकृत रेलगाड़ियाँ रूस के बाद भारत में ही चलती है। ओके, अब क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री आता है, भारतीय रेल की सबसे अनोखी विशेषता जीवन रेखा का चलाया जाना है। सोलह जुलाई उन्नीस सौ इक्यानवे से चलने वाली यह रेलगाड़ी विश्व का पहला चलंत अस्पताल है। ओके, ट्वेंटी फोर है यहाँ पे, देश का सबसे बड़ा उत्पाद पाइपलाइन जाल नहरकटिया गुवाहाटी सिलीगुड़ी बरौनी कानपुर राजबंद मौनग्राम हल्दिया पाइपलाइन है। अगला है ट्वेंटी फाइव नंबर है, देश में वायु परिवहन का आरंभ कब हुआ था? तो उत्तर हो जाएगा उन्नीस सौ ग्यारह ईस्वी में इलाहाबाद से नैनी के बीच दस किलोमीटर की छोटी सी दूरी के उड़ान से हुआ था। ये बात भी आपको याद रखनी है, ये एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। अब देखिए ट्वेंटी सिक्स है जो कि आप लोगों का लास्ट क्वेश्चन है। ओके, इंडियन नेशनल एयरवेज की स्थापना कब की कब की गई थी? तो उत्तर हो जाएगा 1933 ईस्वी को। और इंडियन नेशनल एयरवेज का मुख्यालय कहाँ है? तो ये आपका दिल्ली में है। ओके, वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। आप लोग हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हमारे वीडियोज़ की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे। ऑलरेडी पहले से ही सोशल साइंस का क्वेश्चन आंसर बन चुका है और ये अभी वी वी आई क्वेश्चन चल रहा है, आप लोगों का एग्ज़ाम आने वाला है उसके लिए। और हिंदी का भी संपूर्ण पाठ का हल पूरा जो बुक होता है NCERt का, उस सभी का सॉल्यूशन डला हुआ है एग्ज़ाम रिलेटेड Vvi question के साथ। तो आप लोग ज़रूर विजिट करें हमारे प्लेलिस्ट में और देखें वहाँ से, या हम लिंक सभी का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल देंगे, वहाँ से भी आप लोग देख सकते हैं। Thanks for watching.